तो आए दोस्तों सबसे पहले लेत ही कोष्टन में हमें करना क्या ठीक है देखी कोष्टन में को बोलके रखाए कि सिंपल हमारे पास चार सिच्टुएशन में से क् Vel five सा सिच्टुएशन होगा जो एक करे अरिथमाटिक पर चलता है उन सभी का आठाट रुपय लगता है ठीक है कुछ कुछ समझ में आएगा कुछ कुछ बाकि होगा उसका ओम लोग यहां पर इस ड्रोइंग के बैसे पर समझते हैं ठीक है देखें माल लीजे कि आप इस टैक्से में बैठेंगे तो पहला यहां से एक किलोमेटर चलने का कितना भाड़ा लगेगा आपको 15 रुपय लगेगा ठीक है और उसके बाद कि जितना आप एडिशनल किलोमेटर चलेंगे जैसे कि यहां पर एक किलोमेटर हो गया अब यह किलो आपके बाड़ किलोमेटर चलने का सैंपल आपको पास कितना लग रहा है 15 रुपय लग ठीक है अब अब तिसरी किलोमेटर पे आपका 1-10 प्लस-1 तो पहला ऒया है यहां पर 15 रुपया प्लस आठ फिर वापस आठ तो कितना होगे आपके पास सिंपल यहां पर 2031 ठीक है यह 31 उसके वापस आगे बढ़ होगे तो यहां पर वापस चार किलोमेटर हो जाएगा तो पहला किलोमेटर का तो आपको 15 रुपय पेड़ करना पड़ेगा दूसरा कहा कितना हो जाएगा इसमें भी आपक़ 8 राथ इसमें भी आपकान सभी प्लस कर देंगे तो सिंपल कितना आजएगा आपके पास 39 ठीक है तो देखिए इस इस पर आपके पास क्या क्या आगया यह आपका यह फेर और क hatır कितना है 15 ठीस है 11 31 mummy about तो क्या एक arithmetic progression है इसको आपके चेक कर लो ना कैसे चेक कर होगे सिंपल यहाप पर D की वैल्यों निकालो तो D निकालने के लिए हम दो सिंपल क्या करेंगे A2-A1 तो देखते हैं इसको सिंपल सेम है तो एक arithmetic progression है ठीक है और उससे पहले में आपको बोलना चाहों कि अगर आप लोग को कुछ भी दिक्कत है तो आप लोग सबसे पहले इंट्रोक्शन पार्ट वाला वीडियो ज़रूर चेक कीजिगा इसके दिटेल में समझाया है कि यह सब टम्स क्या होते हैं ठीक है तो आप लोग इसको जरूर चेक कर लिजगा ओके अब लोग करते सिच्वेशन नंबर टू ओके दोस्तों तो अब देखने की सिच्वेशन टू में हमें क्या बोल के रखा ठीक है देखें इसके अंदर हमारे पास एक अंदर के अंदर जितने फियर प्रेजंट है उसका वन फोर्थ क्या करता है एक ही बार में क्या करता हूँ रिमूफ कर देता है ठीक है बस इतना खाली आप लोग घ्यान समझ लिजें तो थोड़ा समय इसको और भी आप इस एक्जांपल के दो समझाता हूं कि कि किसी भी कि तो वन फोर्थ निकालना हो तो हम नों सिंपल क्या करते हैं उसको multiply by one fourth कर देता है जैसे कि यहां पर हंड़ेट का वन फोर्थ आपको निकालना है तो सिंपल क्या करेंगे आप मल्टिप्लाइब वन वार फोर्थ ठीक है यहां पर सिंपल कितना आगे आपको 25 जो है उस्पल कितना आपका 25 तो सिंपल इसी तरीके से कोई भी आपके पास जितना भी इसके अंदर अमांट ऑफ एर प्रेजंट रहेगा एक बार जो वो पंप करेगा तो उसका वन फॉर्थ रिमूफ कर देगा तो देखिन आपको यहां पर नहीं बोल के रखा है कि कितना एर उसके अंदर प्रेजंट था तो मैं यहां पर सिंपल कुछ नंबर लेट कर लेता हूं ताकि आप लोगों को अच्छी तरीके समझ में तो मैं आप उसको लेट कर लेता हूं ओके तो हम लोगों ने यहां पर सिंपल क्या कर लिए हैं लेट कर लिए हैं कि जो टोटल अमांट ऑफ एर अभी के लिए जो प्रेजंट है ना इस सिलेंडर के अंदर हो कितना है 128 ठीक है तो देखिन सबसे पहले हमारे पास अभी कितना था 128 लीटर है ठीक है अब इस 128 पास फूर थीजां 12 और यहां पर टू ठीक है तो 32 मतलब इस 128 का 32 था टीक है और रिमूफ कर देगा जब एक बार ओंप करेगा तब ठीक है तो 128 में सिंपल माइनस कर देंगे 32 तो कितना आ जाएगा हमारे पास सिंपल है नाइन इसीं ठीक है तो यह एक बड़ पंप करेगा इसके इंदर तो 96 का 1 by 4 पार्ट क्या कर देगा उसको रिमूफ कर देगा तो जब यह कैंसल होगा तो यहां पर कितना जाएगा आपका ठीक है तो अब यहां पर 72 लिटर बचा ठीक है और आपस पंप करेगा तो 72 का 1 by 4 रिमूफ हो जाएगा यहां पर 72 इन्टू 1 by 4 कर देंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका वंजाम और यह पास 18 फोजाम 72 टो अब 72 था अब 72 में से आप 18 लेटर क्या हो गया बाहर चल गया ठीक है तो कितना जाएगा सिंपल हमारे पास यह उके तो सिंपल यहां पर कितना जाएगा मानास करने पर हमार list of numbers अब यह क्या एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है या नहीं है उसको फांड करने के लिए सिंपल हम लोग क्या करेंगे दे निकाल देंगे ठीक है ठीक है ठीक है तो देखें हमारे पास सिंपल कितना है 96 और एवन हमारे पास कितना है 128 तो जब हम लोग इसको इससे माइन करेंगे तो कितना आएगा माइनस 32 ठीक है तो इसके इसके बीच में कितना डिफ्रेंस का है माइनस 32 अब हम लोग देखें इसमें भी क्या डिफ्रेंस सेम ही है तो इसको मैं यहाँ पर सॉल्व करता हूं तो D is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास अभी के लिए A3-A2 तो देखे यहाँ पर 32 माइनस का और यहाँ पर माइनस 24 तो क्या यह equal है नहीं है ठीक है तो जब हमारा D ही common नहीं है तो यह हमारे एक arithmetic progression है यह है ठीक है यह simple है आपके पास it is not a AP जस्ट आप लोग ऐसे इसको लिख देना ठीक है तो यह था आपका part 2 का answer अब हम लोग मिलते हैं part 3 पे ठीक है